वीडियो में हम लोगों ने प्रश्नावली 6.1, प्रश्नावली 6.2 को भी बहुत ही आसानी और सरल तरीके से हम लोगों ने पढ़ा और समझा भी। तो आज हम लोग प्रश्नावली 6.3 को प्रारंभ करते हैं। तो प्रश्नावली 6.3 को प्रारंभ करने से पहले उसमें कुछ त्रिभुज के गुणों के बारे में हम लोगों को पढ़ना है। त्रिभुज के कौन से गुणों के बारे में पढ़ना है, हम लोगों ने पिछले वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था, जब इस चैप्टर को शुरुआत किए थे तो उसमें से हम लोगों ने चर्चा की थी थोड़ा सा समरूपता के बारे में। तो खास करके आज जो हम लोग पढ़ेंगे उसमें त्रिभुजों के समरूपता के लिए कुछ विशेष गुणों के बारे में पढ़ेंगे। किन किन परिस्थितियों में दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं, अर्थात हम कह सकते हैं कि किन किन परिस्थितियों में दो त्रिभुज समरूप होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे त्रिभुजों की समरूपता के लिए कसौटियां। त्रिभुजों की समरूपता के लिए कसौटियां, तो क्या-क्या कसौटियां हैं और किन-किन कसौटियों के बारे में हम लोग को पढ़ना है। तो उनमें से सबसे प्रमुख हम लोग को ऐसे देखा जाए तो तीन है, लेकिन और एक को भी हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे SSS अर्थात भुजा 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 समरूपता के बारे में पढ़ना है। भुजाएं दूसरे त्रिभुज के संगत तीनों भुजाओं के समानुपाती हो तो दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं। तो चलिए आज इस पर हम लोग थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। चर्चा के उपरांत हम लोग प्रश्नावली 6.3 को बहुत ही सहज और सरल तरीके से हम लोग हल कर सकते हैं। तो चलिए कक्षा प्रारंभ करते हैं। तो SSS हम लोगों ने इस नियम को समझने के लिए हम लोग दो त्रिभुज खींचते हैं। एक त्रिभुज हो गया हम लोग का ए बी सी, ये हो गया ए बी सी, और एक त्रिभुज लेंगे हम लोग जिसको हम लोग बोल सकते हैं, एक त्रिभुज ले हम लोग ए बी सी, दूसरा त्रिभुज लेंगे डी ई एफ। ठीक है, तो परिभाषा के अनुसार एस एस नियम के अनुसार यदि दो त्रिभुजों में एक त्रिभुज की तीनों भुजाएं जैसे A B D, B C E F, A C D F, एक त्रिभुज की तीनों भुजाएं दूसरे त्रिभुज की संगत तीनों भुजाओं के समानुपाती है। अर्थात इसको समझना है तो हम लोग क्या ए बी बट्टा डी ई बराबर क्या होगा, बी सी बट्टा ई एफ बराबर क्या होगा, इसके अनुपात में ए सी बटा डी एफ। ठीक है, एक त्रिभुज की तीनों भुजाएं दूसरे त्रिभुज के संगत तीनों भुजाओं के समानुपाती है, अर्थात ये भुजा को अनुपात में करेंगे, मान लीजिए तीन बटा पाँच आ रहा है, तो इसको भी बी सी और ई एफ को अनुपात में करेंगे तो तीन बटा पाँच ही आएगा, और ए सी और बाई डी एफ को भी अनुपात में करेंगे तो तीन बटा पाँच। अर्थात जब ये परिस्थिति आती है तो ऐसे परिस्थिति में दोनों त्रिभुज क्या होते हैं, समरूप होते हैं। तो इसीलिए हम लोग कैसे लिखते हैं समरूपता को, त्रिभुज ए बी सी ऐसे लिखा जाता है समरूप को, ए बी सी समरूप त्रिभुज डी ई एफ। ठीक है, ए बी सी समरूप त्रिभुज डी ई एफ, ये हम लोग का समरूपता का नियम हो गया, ये पहला नियम। ठीक है, इसी को क्या कहा जाता है, SSS समरूपता, SSS समरूपता। अब हम लोग दूसरा नियम AA, जिसको हम लोग बोल सकते हैं कोण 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 समरूपता, कोण कोण। अब हम लोग AA अर्थात एंगल एंगल एंगल, इसी को हिंदी में कहते हैं कोण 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 समरूपता। तो कोण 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 समरूपता क्या है, यदि दो त्रिभुजों में एक त्रिभुज के तीनों कोण दूसरे त्रिभुज के संगत तीनों कोणों के बराबर हो तो दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं। ठीक है, एक त्रिभुज के तीनों कोण दूसरे त्रिभुज के संगत तीनों कोणों के बराबर है। तो इसको हम लोग स्पष्ट रूप से समझने के लिए दो त्रिभुज बनाते हैं। ये एक त्रिभुज हो गया, नाम बिल्कुल वैसे ही देंगे ए बी सी, और एक त्रिभुज बनाते हैं डी ई एफ। ठीक है, एक त्रिभुज के तीनों कोण, जैसे कोण ए इसका संगत कोण कोण डी, कोण बी का संगत कोण हो गया कोण ई, कोण सी का संगत कोण कोण एफ। अर्थात इसको समझना है तो कोण ए किसके बराबर होगा, कोण डी के बराबर, बी कोण ई के बराबर होगा, कोण बी कोण ई के बराबर होगा, और कोण सी बराबर हो जाएगा आपका कोण एफ। तो एक त्रिभुज के तीनों कोण दूसरे त्रिभुज के संगत तीनों कोणों के बराबर हो गया, इसीलिए त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज डी ई एफ। ये कौन सा नियम से हुआ, AA समरूपता।
ठीक है, ए ए इसको क्या कहा जाता है, ए ए। ये हम लोगों ने दूसरा नियम को पढ़ा। तो मेरे प्यारे छात्रों, अभी हम लोग तीसरा नियम को पढ़ते हैं। तीसरा नियम क्या कसौटी या तीसरा नियम बोल सकते हैं या तीसरा कसौटी बोल सकते हैं। SSS अर्थात साइड एंगल साइड, जिसको बोला जाता है भुजा कोण भुजा। यदि दो त्रिभुजों में एक त्रिभुज का एक कोण दूसरे त्रिभुज के एक कोण के बराबर हो तथा इन कोणों को अंतर्गत करने वाली भुजाएं समानुपाती हों तो दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं। इस नियम को अभी हम लोग को समझना है तो फिर क्या करते हैं, दो त्रिभुज खींचते हैं। दो त्रिभुज में हम लोग एक त्रिभुज लेते हैं, नाम दे देंगे ए बी और सी। अब दूसरा त्रिभुज डी ई और एफ। अब क्या है कि एक त्रिभुज का एक कोण, कोण बी बराबर कोण ई, तो हम लोग लिखेंगे कोण बी बराबर कोण ई। ठीक है, अब इस कोण को बनाने वाली भुजा ए बी और बी सी और इस कोण को ई को बनाने वाली भुजा डी और ई एफ, ये दोनों ये संगत भुजाएं क्या होते हैं, अनुपातिक होगी, यह बोल सकते हैं समानुपाती होती है। कौन कौन, A B by D E बराबर B C B C by E F. ठीक है, अगर ये परिस्थिति हम लोग के पास आती है तो ऐसे परिस्थिति अगर आ गई तो हम लोग क्या समझेंगे, दोनों त्रिभुज समरूप हो जाएंगे। इसलिए हम लोग इसको लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज डी ई एफ। किससे समरूप हुआ, इसको लिखेंगे SSS समरूपता से, समरूपता से। ठीक है, एस एस समरूपता से। और ये एस एस समरूपता हो गया तो और एक चीज हम लोग स्पष्ट रूप से समझेंगे, अगर त्रिभुज समरूप हो जाते हैं तो सभी कोण बराबर हो जाते हैं और उसकी जो भुजाएं होती है वो संगत भुजाएं अनुपातिक हो जाती है, समानुपाती होती है। अब हम लोग क्या करते हैं, अंतिम नंबर चौथा नियम, चौथा कसौटी पढ़ते हैं। तो चौथा कसौटी में ऐसे इसके बारे में हम लोग पहले पढ़े ए ए ए, उसी का ही भाई बोल सकते हैं, इसी का मित्र बोल सकते हैं, उसी से मिलता जुलता है। ठीक है, तो हम लोग पढ़ेंगे AA समरूपता। AA समरूपता क्या है, इसी में थोड़ा सा आपको लॉजिक लगाना है और इसका बहुत ही ज़्यादा उपयोग है प्रश्नावली 6.3 में।
ठीक है, तो हम लोग इसको पढ़ते हैं तो ए ए ए ए समरूपता, जिसको कोण कोण समरूपता कह सकते हैं, यदि दो त्रिभुजों में एक त्रिभुज का दो कोण दूसरे त्रिभुज के संगत दो कोणों के बराबर हों तो दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं। आप लोग सोचते होंगे ये तो ए ए से मिलता जुलता है, बिल्कुल मिलता जुलता है, लेकिन थोड़ा सा कहीं पर आप लोग को कंफ्यूज करने के लिए, थोड़ा सा असमंजस में रखने के लिए इसी नियम का उपयोग करके क्या किया जाता है, प्रश्नों को हल किया जाता है। तो ए ए समरूपता क्या है हम लोग ने देखा, तो इसके लिए इसको समझने के लिए हम लोग क्या करेंगे, दो त्रिभुज खींचते हैं। इसको, इसी को थोड़ा बेहतर तरीके से समझ, इसी को हम लोग बेहतर तरीके से समझने के लिए दो त्रिभुज खींचते हैं। ये एक त्रिभुज हो गया आपका A B C, A B C, और एक त्रिभुज खींचते हैं, क्या त्रिभुज खींचते हैं, डी ई एफ। ठीक है, जिसमें दो, एक त्रिभुज का दो कोण दूसरे त्रिभुज के संगत दो कोणों के बराबर है। ऐसे हम लोग मान लीजिए कोण ए कोण डी के बराबर, कोण बी कोण ई के बराबर। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, कोण ए किसके बराबर हो गया, कोण डी, और कोण बी किसके बराबर हो जाएगा, कोण ई। तो दो कोण बराबर हो गए तो ऑटोमेटिक है तीसरा कोण स्वतः बराबर हो जाता है। इसको अब इसको उदाहरण के तौर पर अगर हम लोग समझते हैं, जैसे मान लीजिए ये एक सौ दस डिग्री है, ठीक है, तो और ये मान लीजिए हम लोग का चालीस डिग्री है, तो ये हम लोग का चालीस डिग्री है। तो उसी प्रकार ये भी संगत कोण बराबर है तो ये भी एक सौ दस डिग्री का होगा, ये भी चालीस डिग्री का है। अब हम लोग को कोण सी ज्ञात करना है, तो कोण सी ज्ञात करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, एक सौ त्रिभुज का तीनों कोण एक सौ अस्सी डिग्री से ये एक, एक सौ दस और चालीस, एक सौ पचास डिग्री हम लोग माइनस कर देंगे, तो हम लोग को क्या कितना बचेगा, तीस डिग्री बचता है। तो कोण सी हो गया तीस डिग्री। उसी प्रकार कोण एफ निकालते हैं, कोण एफ बराबर क्या हो जाएगा, ये भी त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल एक सौ अस्सी डिग्री माइनस कितना घटाएंगे, एक सौ दस और चालीस, एक सौ पचास, तो इसका भी कितना आया, तीस डिग्री। अब देखिए यहाँ पर समझना है कि दो कोण अगर बराबर होंगे तो तीसरा कोण स्वतः बराबर हो जाता है, इसमें आपको कुछ घबराना नहीं है और डरना भी नहीं है। तो अब हम लोगों ने क्या देखा कि कोण सी बराबर 30 डिग्री, कोण एफ बराबर भी 30 डिग्री, तो ये सी और एफ बराबर हो गए। तो इससे क्या पता चलता है, अगर दो कोण दूसरे त्रिभुज के दो कोणों के बराबर हैं तो तीसरा कोण स्वतः बराबर हो जाता है। इसीलिए त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज डी ई एफ, इसी नियम को बोला जाता है, कहा जाता है AA समरूपता। ये कसौटी है, ठीक है। इसका बहुत उपयोग होता है, इसीलिए इसको बताना जरूरी है। तो मेरे प्यारे छात्रों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।